सो हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपका हिंदी का क्लास ट्वेल्व एच एस के लिए सबसे पहला निबंध जो है आपका चैप्टर निबंध है उसका स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जो कि बहुत ही अच्छा चैप्टर है और सभी लोग इसे पसंद करते हैं। और उस चैप्टर का नाम है कुटज, जिनके रचयिता है, निबंधकार है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। तो चलिए देखिए, मैं उसका एक सबसे बेस्ट आंसर लिखाने वाला हूँ। बेस्ट मीन्स बेस्ट, आपको बहुत सारे क्वेश्चन है बट उसका आंसर एक ही होता है, वही आंसर आपको लिखना होगा। बहुत ही अच्छा आंसर है, उसको लिखने से आपको फुल मार्क्स जरूर मिलेंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और सभी के साथ शेयर कर दे ताकि ये आंसर सभी के साथ सभी के पास पहुंच पाए। तो चलिए देखिए, हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, कुटज जो है बहुत ही एक ललित निबंध है, एक बहुत अच्छा निबंध है। ये आपके हर साल जो है इससे एक साल लॉन्ग क्वेश्चन, फिर short question, long question, short question आते रहते हैं। व्याख्यामूलक अगर प्रश्न आता है तो आपको जो है इसका एक चौथा हेडिंग विशेष होता है, जो आपको व्याख्यामूलक प्रश्न कैसे लिखे उसका playlist में वो दो वीडियो है, आप जरूर देखें। पहला वीडियो में मैंने तरीका बताया कि व्याख्यामूलक प्रश्न लिखा कैसे जाता है, एंड दूसरा वीडियो में मैंने हर एक चैप्टर का, जो आपका चैप्टर है कुटज, मलबे का मालिक, भाई बहन, नशा चैप्टर और कबीर के कबीरदास के दो हित और समय के ढेर पर, संध्या सुंदरी, ये सभी जितने भी हैं हो गई है पीर पर्वत से, सभी का चैप्टर वाइज विशेष है जो आपके दो मार्क्स व्याख्यामूलक प्रश्न में दिलाएंगे। और लॉन्ग क्वेश्चन के लिए तो बेस्ट आंसर है ही। अगर आपका आ, आप ट्वेल्व में है तो आपको फाइव मार्क्स का आएगा, फाइव में फाइव आपको कंफर्म मिलेगा, because ये कॉलेज का स्टूडेंट भी ये आंसर मैं देता हूँ तो वो लोगों के भी दस में दस मिल जाते हैं, तो आपको फाइव में फाइव तो आ, मिल ही जाएगा। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन इसमें क्या बनता है। पहला क्वेश्चन है, कुटज निबंध में द्विवेदी जी के विचारों को संक्षिप्त में लिखिए। उसके बाद अगर ये क्वेश्चन नहीं आता है तो ये क्वेश्चन बनता है, इस पे और देकर है दूसरा क्वेश्चन, कुटज निबंध के माध्यम से लेखक क्या संदेश देना चाहते हैं। या तीसरा क्वेश्चन जो है, आ, कुटज अपराजय जीवन शक्ति की घोषणा करता है, इस कथ्य को प्रमाणित कीजिए, जो आपके पार्टिकुलर एच एस ट्वेंटी नाइनटीन एग्जाम में आ चुका है, दो हज़ार उन्नीस में ये क्वेश्चन आ चुका है। और पठित पाठ के आधार पर कुटज की विशेषताओं की चर्चा कीजिए। हाँ, तो उसके बाद क्वेश्चन है कि द्विवेदी जी ने मानव जीवन के आदर्श के रूप में कुटज का वर्णन किया है, अपने विचार लिखे। देखिए, क्वेश्चन आपको अलग लग सकता है बट उसका मतलब एक ही निकलता है। हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि मानव जीवन के आदर्श के रूप में कुटज का वर्णन कीजिए, तो इसका मतलब यहाँ पे यही तो निकलता है कि कुटज के माध्यम से लेखक हम लोगों को, मानव को क्या संदेश देना चाहते हैं, तो मतलब एक ही निकलता है। चलिए, इसका हम बेस्ट आंसर स्टार्ट करना चाहते हैं। और एक बात है, टू थाउजेंड नाइनटीन में लॉन्ग क्वेश्चन आया था एच एस एग्जाम में, तो टू थाउजेंड ट्वेंटी में शॉर्ट क्वेश्चन, 2021 में इसका लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, 23 में लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, 25 में लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। मीन्स हर एक साल जो है, एक साल अगर शॉर्ट क्वेश्चन आया तो उसके नेक्स्ट ईयर अगर उससे आता है तो लॉन्ग क्वेश्चन ही आएगा, फिर उसके बाद व्याख्यामूलक शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, लाइन आएगा, उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। ये एक सीक्वेंस चलता रहता है। तो अगर आप एच एस हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एग्जाम दोगे तो आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है। देखिए इसका स्टार्टिंग कैसे करना है, जैसे मैंने लिखा है आ, उसी तरह से आपको लिखना है। यहाँ पर आधा पेज में मैंने सिर्फ क्वेश्चन ही लिखा है। देखिए उसके बाद आ, पीछे का जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आने वाली, पहले इस पेज को आप आ, अच्छे से देखिए। आपको स्टार्ट करना है इस तरह से। आ, हिंदी साहित्य जगत में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के निबंधों का अद्वितीय स्थान है। देखिए यहाँ पे मैंने ब्लैक पेन से जहाँ अंडरलाइन किया है आपको वहाँ पर अंडरलाइन करना अनिवार्य है, क्योंकि एग्जामिनर के पास उतना टाइम नहीं होता है कि आपको वो हर एक लाइन को पढ़े। एक पेज जो है चार पाँच पढ़कर वो छोड़ देता है चार पाँच सेकेंड तक। मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाया है, प्रेजेंटेशन कैसे देना है, उस पर मैंने एक छोटा सा क्लिप वीडियो दिखाया था कि कैसे एग्जामिनर ऐसे करके पेपर चेक करके निकल जाता है। तो आपका जिम्मेदारी है कि मेन पॉइंट्स को आप फोकस दिलवाएं एग्जामिनर को, ताकि वो अच्छा मार्क्स दे पाए, और वही मैं करता हूँ। देखिए कुछ एक बात और बताना चाहता हूँ कि आंसर का क्वांटिटी नहीं बढ़ाना है, क्वालिटी बढ़ाइए। क्वांटिटी मीन्स नहीं दस पेज लिख दिए तो बहुत नंबर मिलेगा, नहीं, आप दो पेज लिखिए बस वो दो पेज में जो लिख रहे हो वो दस पेज का बराबर हो, ऐसे ऐसी बातें लिखें उसमें, वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। देखिए कैसे लिखना है। अद्वितीय स्थान है, उसके बाद ललित भाषा, गंभीर विचार और भाव आदि द्विवेदी जी के निबंधों की विशेषताएं हैं। ये सिंपल हिंदी है, इसमें समझाने की जरूरत नहीं है किसका मतलब क्या होता है। देखिए द्विवेदी जी सामान्य घटनाओं, वनस्पति जगत के पेड़ पौधों का वर्णन करते हुए विचारों की गहराई में उतर जाते हैं और दर्शन के मोती ढूंढ लाते हैं। तो सबसे पहला आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना है, याद करना है। उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करते हुए क्या लिखना है देखिए। उसके बाद पैरा चेंज करते हुए आपको लिखना है कुटज आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का प्रसिद्ध ललित निबंध है। देखिए ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी बनता है एमसीक्यू में, कुटज क्या कैसा निबंध है, तो आपका आंसर होता है ललित, ललित निबंध है। तो उसके नीचे अंडरलाइन करना है, जिसमें द्विवेदी जी ने एक पहाड़ी पौधों के माध्यम से अपने विचारों को प्रकट किया है। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि कुटज के भीतर से हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की वाणी का झरना प्रभावित हो रहा है। द्विवेदी जी बताते हैं कि कालिदास ने अपने मेघदूत में कुटज का उल्लेख किया है। देखिए जहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है वहाँ पर आप अंडरलाइन जरूर से जरूर करें, थोड़ा टाइम जाएगा बट उससे आपका मार्क्स इंक्रीज होगा। उसके बाद आप लिखेंगे जब गिरी कांतर, यहाँ पर डैश होगा, यस, जब गिरी कांतर, अच्छा यहाँ पे पूरा मैंने लिख दिया है तो इसको काट दो। जब गिरिकांतर में कोई फूल उपस्थित नहीं था, तो कुटज का फूल ही सहारा बना, वो नेक्स्ट पेज में है। और अगर आपको भाई बहन के ऊपर क्वेश्चन चाहिए, समय के डेट पर बहुत सारे लॉन्ग क्वेश्चन ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड है, आप इस वीडियो के लास्ट के जो लिंक्स आएंगे उस पर क्लिक करके वो वीडियोज आप जरूर से जरूर देखें। और भी वीडियोज है और जितने चैप्टर बचे, एक दो चैप्टर है, उनका भी मैं जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा। हाँ तो गाइस देखिए मैं अपने नेक्स्ट पेज पर आ चुका हूँ। तो हाँ यहाँ पर आप कंटिन्यू करेंगे तब कुटज का फूल ही सहारा बना, अतः रहीम दास भी कुटज का उल्लेख करते हुए लिखते हैं। तो देखिए सिर्फ आपको आंसर कहानी बनाकर नहीं लिखना है। मैं आप अगर मेरे हर वीडियो को देखते आ रहे हो तो आपको पता है कि हर आंसर में मैं कैसे इस तरह के कोटेशंस देता हूँ, सपोर्टिंग लाइन। जो भी आपने बात कही उसको आप उसको दिखाइए, चाहे वो बाहर से कहीं से कोटेशन लो या उस कविता से या कहानी में दिया हुआ कोटेशन है तो उसको यूज कर दो। तो देखिए बहुत, और हिंदी साहित्य का इतिहास में आप जाकर देख लो, दस में दस नंबर का आपको कंटेंट मिलेगा, जो आपके एग्जाम में फाइव मार्क्स का आएगा तो फाइव में फाइव गारंटी है। तो देखिए इसमें ये आपको लिखना है और ये आपके किताब में भी है। देखिए वे रहीम अब विरज कहाँ जिनकर छां गंभीर, बागन बीच बीच देखिए सेहुर कूटज करीर। एक्चुअली यहाँ पर तीन तरह के पौधे ये सब जो लिखा हुआ है, मीन्स जो है ना रहीम दास कहते हैं कि मतलब उस तरह के रहीम मतलब कहाँ मिलता है जिनका छां गंभीर होता है। बाग में बीच बीच जब आप छाया ढूंढने जाते हो गर्मी के दिनों में तो आपको सेहुर कुटज करीर जैसे पेड़ मिलते हैं जिनका कोई छाया नहीं होता है। मीन्स आप वो बहुत बड़ा पेड़ नहीं होता है जिसके नीचे आप बैठ कर आराम कर सकते हो। तो कुछ इस तरह का दिया गया है, बट कुटज पेड़ का महत्व अपना अलग है। उसके बाद देखिए आप पैराग्राफ चेंज कर कर आप लिखोगे यहाँ पर द्विवेदी जी की दृष्टि कुटज में रम जाती है। तो यहाँ पे देखो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज को अंडरलाइन करना है। द्विवेदी जी की दृष्टि कुटज में रम जाती है और आपका एक द्विवेदी युग पढ़ना है हिंदी साहित्य का इतिहास में, उसका वीडियो भी ऑलरेडी अपलोडेड है। अपने विचारों को व्यक्त करते हुए वे कुटज के जीवन के माध्यम से उपदेश देते हैं और लिखते हैं कि मैं आपको लास्ट में बताऊंगा जो भी पांच आंसर को क्वेश्चंस मैंने दिए थे इसके पहले यहाँ पर, उस कैसे आपको हर एक आंसर यहाँ पे मिलता है। तो आप देख सकते हैं कि कुटज के माध्यम से कवि संदेश देते हैं या उपदेश देते हैं। तो देखो यहाँ पर कवि सॉरी निबंध का जो लाइन है आपको उसको ही लिखना है ताकि एग्जामिनर को लगे कि ये जो इंसान है, कैंडिडेट है, उसको बहुत अच्छे तरह से आता है, कि वो हर एक लाइन को याद भी किया हुआ है कैसे लिखना है। तो इसमें आपको गलती नहीं करना है, जो लिखना है जैसे लिख, लिखा है और ऐसे ही लिख देना है और उसको ब्लैक पेन से इन्वर्टेड कोमा में लिखना है, कोटेशन और कहानी और निबंध या कविता का लाइन है। तो यहाँ पर लिखना है, देखिए जीवन जीना चाहते हो तो कठोर पाषाण को भेद कर, पाताल की छाती चीर कर अपना भोग्य संग्रह करो, आकाश को चूम कर ओ यस, यहाँ पे मेरा नाम आ रहा है आकाश, तो मैं नहीं हूँ, वो आसमान है। तो आकाश को चूमकर अवकाश की लहरी में झूमकर उल्लास खींच लो। तो ये आपको या एक एटीज याद कर लेना है। हो सकता है मैंने कुछ गलतियां कर दी होंगी यहाँ पर, ये जो है ना पंक्चुएशंस में, फुल स्टॉप्स में, तो आप थोड़ा किताब से मिला लें, क्योंकि मुझे जो याद है अभी भी मेरे दिमाग में है उसको ही मैंने लिख दिया। बट आप लोग मिला मिला कर एक बार देख लें कि मैंने जो लिखा है सही लिखा है ना। तो मुझे उतने साल बाद याद है, तो यार आप लोग तो एक साल के लिए याद कर सकते हो, एग्जामिनेशन में लिखना है। हाँ, तो उसके बाद देखो क्या लिखना है। आ, कोटेशन बहुत ज़रूरी होता है, ये मैं हर एक वीडियो में बताता भी हूँ और उसमें लिखाता भी हूँ, क्योंकि अगर ये नहीं दोगे ना तो ये सब कोई एग्जामिनर पढ़ता नहीं है, तो आपको ये सब कोटेशंस ज़रूर देने होते हैं। हाँ, तो उसके बाद आपको नेक्स्ट पैराग्राफ लिखना है कि द्विवेदी जी का संदेश है कि दुख और सुख तो मन के विकल्प है। तो ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन में भी जरूर आता है, एग्जामिनेशन में व्याख्यामूलक प्रश्न में ये आता है, सुख और दुख तो मन के विकल्प है, ससंदर्भ ये बताइए, व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर देखिए इसीलिए उस चीज़ को अंडरलाइन भी किया गया है। उसके बाद लिखना है कि सुखी वह है जिसका मन वश में है, दुखी वह है जिसका मन परवश है। आप देखो यहाँ पर आप लिख सकते थे कि जिसका मन वश में नहीं है, बट एक्चुअली बुक में जो यूज किया है आप उसे लिखते हो तो एग्जामिनर को लगता है कि यस ये बच्चा बुक अच्छा से पढ़ता है, ये सिर्फ टीचर के नोट्स पे फोकस नहीं होता है या आम भाषा में बिलीव नहीं कर रहा है, तो किताब में जो लिखा है आप उसे लिखो। तो जिसका मन परवश है, अतः कुटज भी जनक की भांति घोषणा करता है। तो यहाँ पर आपको देखिए क्या लिखना है। वंस अगेन कहानी बनाने से अच्छा होता है कोटेशंस यूज कीजिए, जो कि बहुत गहराई की बातें बताता है और आपको याद भी है ऐसी ऐसी चीज़ें। देखिए बुक से ही लिया गया लाइन है यहाँ पर। हम, मैं स्वार्थ के लिए मन को सदा दूसरे के मन में घुसाता नहीं फिरता, इसीलिए मैं मन को जीत सका हूँ, उसे वश में कर सका हूँ। तो ये एज it is आपको लिखना है। चलिए उसके बाद देखिए आपको क्या लिखना है, बट उससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि यार चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर सभी के साथ करो, और यही आंसर आप एग्जाम में लिखना, आपको फुल मार्क्स मिलेगा, ये गारंटी मैं लेता हूँ। मैंने भी अपने टाइम पे इस तरह से आंसर लिखा था और अब तो मैं और अपग्रेड करके आपको लिखा रहा हूँ। मैंने जब समय में लिखा था तो मैं खुद एक स्टूडेंट था, बट अब मैं आप लोगों को पढ़ा भी रहा हूँ, तो और अच्छे से मैंने और आंसर को डेवलप किया। जब मैं अपने टाइम पे फुल मार्क्स पा सकता हूँ तो आप तो इस समय पे अपग्रेडेड आंसर लिख रहे हो आज के ज़माने का, तो और अच्छा पा सकते हो। तो उसके बाद चलो लिखते हैं। आपको यही आंसर आंख बंद करके लिखना है, बिलीव कर कर आपको लिख देना है, बस यही बताना है आपको। हज़ार जगह एक्सपेरिमेंट नहीं करना है कि मैं कौन सा आंसर कहाँ से लिखूं, क्योंकि ये जो आंसर है बहुत जगह से लेकर तैयार होता है। और जो ये 10 मिनट 20 मिनट का वीडियो है, इसके लिए मेरा जो है 10 दिन भी चला जाता है तैयार करने में। तो आप निश्चिंत होकर इस आंसर को लिखिएगा। उसके बाद और जो लिखते हैं वो फुल मार्क्स पाते भी है, हिंदी में 90 प्लस पाते भी है। तो मेरे पास टेस्टिमोनीज हैं जो वो लोग रियली में पा चुके हैं।
तो उसके बाद आपको लिखना है कि ललित निबंध में सांस्कृतिक सरलता सर्वत्र विद्यमान रहती है। यह कोई हेडिंग नहीं है, ये अंडरलाइन है सिंपली। सांस्कृतिक सरलता सर्वत्र विद्यमान रहती है। देखो आप ललित निबंध के ऊपर कितनी बड़ी बातें बोल रहे हो, तो इसीलिए उस सबको अंडरलाइन आप जरूर करना। कुटज निबंध में इसका सुंदर वर्णन किया गया है। उदाहरण के लिए निम्नलिखित सूक्तियों को देखिए, तो ये भी आपके बुक में ही है। देखिए यहाँ पर आपको लिखना, एक्चुअली कहानी में जो है बुक से ही ज़्यादा लाइंस को उठाना पड़ता है। कविता में तो आप बहुत जगह से कोटेशंस उठा उठा सकते हो, जो कि मैं कविता और हिंदी साहित्य के इतिहास में किया हुआ हूँ। हाँ, और कविता का जो कहानी और निबंध तो बहुत बड़ी बड़ी होती है, तो उसके लिए बाहर से कोटेशन उठाना मुश्किल हो जाता है, जो कि आम स्टूडेंट याद नहीं कर पाता है उसे। इसीलिए आपको ज़्यादातर कहानी में कहानी का लाइन को ही ज़्यादा फोकस करना होता है। देखिए इसमें आपको लिखना क्या है कि दूर पर्वत राज हिमालय की हिमाच्छादित चोटियां हैं, हैं उसी में होगा, जगह नहीं था मैंने नीचे लिखा, बट आप इस तरह से गलती मत करना। एक बार कभी-कभी ये देखा दिखा भी देता हूँ गलती कर कर, इसको वहीं लिखना, क्योंकि कोटेशन आपकी भाषा नहीं है, वो किसी कवि की भाषा है, तो उसे आप चेंज नहीं कर सकते हो, तो है को आप उधर ही लिखना। और एक और भी कोटेशन यहाँ पर है कि आषाढ़ से प्रथम दिवस है सापे नस्तगमित महिमा, यहाँ पर महिमा लिखा हुआ है, I hope आप देख पा रहे हो महिमा, देखो महिमा लिखा और इन्वर्टेड कॉमा या यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से इन्वर्टेड कॉमा यहाँ तक, ये आपके बुक में होगा, आप इसे देख लेना। तो उसके बाद देखिए आपको क्या लिखना है। तो देखिए अब जो है लास्ट में निष्कर्ष पर पहुंचना जरूरी है, निष्कर्ष, क्योंकि अब आप जो निष्कर्ष में पॉइंट वाइज लिख दोगे तो एग्जामिनर के ऊपर बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है कि उस बच्चे ने पहले तो बहुत अच्छी अच्छी बातें भी लिखी और लास्ट में भी अच्छी अच्छी बातें लिखा, तो यहाँ पर आपको फुल मार्क्स मिलते हैं। देखिए अतः यहाँ पर होगा, मैं लिख नहीं पाया। देखिए क्वेश्चंस के अनुसार अगर आपके जो शुरू में मैंने पांच क्वेश्चंस लिखा है, उस पांच क्वेश्चन में जो भी क्वेश्चन है उसके अनुसार ये आंसर लिखना है। अगर क्वेश्चन आता है पहला दूसरा तीसरा, मैं पेज पलट नहीं पा रहा हूँ, बट यहाँ देखो इस तरह स्लैश देकर मैंने डिफ्रेंशिएट किया है। अतः देखो यहाँ लिखना है कुटज के माध्यम से लेखक हमें यह संदेश देना चाहते हैं, हो गया। अगर क्वेश्चन आए कुटज की विशेषताएं बताएं या कुटज की उद्देश्य बताएं, तो आप स्लैश देना, और सॉरी स्लैश मैंने दिया है, आप डायरेक्ट वो अगर आए तो आप ये लिखना अतः कुटज की विशेषताएं हैं। अगर ये क्वेश्चन नहीं आता है तो ये अतः मानव जीवन के आदर्श के रूप में कुटज की विशेषताएं, अगर क्वेश्चन ये आता है तो आप इसको यहाँ पर इस तरह से लिखना, हो सके अंडरलाइन कर कर इसको हेडिंग भी बना देना। हाँ, तो उसके बाद देखिए आपको लिखना है एक दो तीन चार, इस तरह से एकदम से यहाँ पे मार्जिन होगा, मार्जिन के इस साइड लिखना है ये, क्योंकि आंसर लिख रहे हो, क्वेश्चन का नंबर ये नहीं है।
तो सबसे पहला पॉइंट लिखना है, एक नंबर, अपराजय जीवनी शक्ति, कुटज हमें ये बताता है। सेकंड, कुटज अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए जीता है। सेकंड पॉइंट आपको ये लिखना है। उसके बाद थर्ड लिखना है, दुख सुख से परे, उसको दुख और सुख से परे, दुख सुख का कोई लोभ ही नहीं है कुटज। उसके बाद जो चौथा लिखना, कुटज हमें सिखाता है। तो लास्ट पॉइंट भी मैंने बताया था ना कि आप अच्छी अच्छी चीज़ें स्टार्टिंग और लास्ट में एंडिंग तगड़ा करो ताकि इम्पैक्ट अच्छा बढ़े आपके आंसर का। तो लास्ट में आप लिखोगे कुटज हमें सिखाता है मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो यहाँ पे ये लाइन ब्लैक मैन से लेकर अंडरलाइन लिखकर आपको हो सकता है तो आपका मन हो तो डबल अंडर इन्वर्टेड कॉमा आप दे सकते हो। तो यहाँ पर ये कंप्लीट आंसर होता है। देखो यहाँ पर ये कंप्लीट आंसर होता है, एग्जामिनर पढ़ता है, सही करता है, फुल मार्क्स देता है, निकलता है। तो अगर आप यहाँ पर देखो तो ये आप देख पा रहे हो। तो इसका मैं एक छोटा सा क्वेश्चन देना चाह रहा था, आप लोग जो है कमेंट करना। क्वेश्चन देने से पहले जो है चैनल पर बहुत सारे चैप्टर्स का अपलोडेड है, जैसे भाई बहन अपलोडेड है, उसके बाद संध्या सुंदरी का अपलोडेड है, और भी जितने चैप्टर होते हैं ना इस साल कंप्लीट हो जाएंगे, इस साल सभी चैप्टर मैं कंप्लीट कर दूंगा। उसके बाद जो है आ, समय के ढेर पर, समय के ढेर पर ये भी अपलोडेड है, ये है, ये है, हिंदी और भी है, मुझे उतना अच्छा से याद नहीं है। हिंदी साहित्य का इतिहास तो बहुत ज़्यादा ही अपलोड है, हिंदी साहित्य का इतिहास और जितना बचा है वो इस साल अपलोडेड हो जाएगा, इस ये भी अपलोडेड है। और इस साल जो है मैं ग्रामर अपलोड करूंगा, संधि, समाज, उपसर्ग, ये सब जितने भी ये मुहावरे का एक लिस्ट भी दे दूंगा ताकि उससे बाहर एग्जाम में ना आए। तो देखिए आपका क्वेश्चंस मैं दे रहा हूँ, आपको ये जो है कमेंट करना है ताकि मुझे लगे कि आप जो इस चैप्टर को रियली में पढ़ भी रहे हो। कमेंट your answer, comment करना है और कमेंट जरूर कीजिएगा। इतना क्वालिटी आंसर्स मैं दे रहा हूँ, उसके बदले एक कमेंट तो आप दे ही सकते हो। तो देखिए यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दे रहा हूँ। एक्चुअली मैं ऑप्शन देना चाह रहा था चार, बट ऑप्शन मैं नहीं दूंगा, नहीं तो वो क्वेश्चन बहुत ही ईजी हो जाएगा। ऑप्शन पढ़कर ही आप आंसर आराम से दे सकते हो। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ पे मैं क्या दे रहा हूँ, सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। कुटज किसका साथी है? तो जल्दी से इसका आप कमेंट कर दे, देखता हूँ सबसे पहला कमेंट किसका आता है, उसका मैं नाम भी अगले वीडियो में लूँगा। तो चलिए यही क्वेश्चन है, कुटज किसका साथी? ऑप्शन देता तो आप लोग जल्द बता दोगे, इसीलिए मैं ऑप्शन यहाँ नहीं दे रहा हूँ, आपको कमेंट कर देना है आंसर में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही रखते हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, सभी के साथ शेयर थोड़ा ज़रूर कर दें ताकि मेरे चैनल ग्रो हो और बहुत सारे सब्जेक्ट को भी मैं पढ़ाना चाहता हूँ, चाहे कॉमर्स का हो या आर्ट्स का हो, तो उसके भी टीचर एंड टॉपर्स जो है, स्टूडेंट जो है अवेलेबल है। बट चैनल ग्रो करता है तो वो लोग भी मुझे वीडियोज ज़रूर देंगे, तो आप लोग उसका भी लाभ उठा सकते हो। और हिंदी इंग्लिश तो मैं देख ही रहा हूँ, और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स साइंस जो है वो भी मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ। तो चैनल पर आप आ, आ जाइए, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपका पूरे बोर्ड की तैयारी कराई जाएगी। एकदम क्वालिटी और फ्री वीडियो मिल रहा है, जिससे आपको जो है 90% प्लस दिलाने का टारगेट रखा जा रहा है। यहाँ पर आप अगर मेहनत करते हो, कंसिस्टेंस बनाए रखते हो, कंसिस्टेंसी मेहनत करते हो, हमारे हर एक चीज़ों को समझते हो, मानते हो, तो आप ज़रूर से ज़रूर इतना नंबर आसानी से ले आओगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। I am Akash sir, signing off, tata and bye bye, wishing you all the very best.